हाई फोक्स, तो ये वीडियो के अंदर हम बात करेंगे दो कंपनीज की। पहली जो कंपनी है वो है Zomato और दूसरी जो कंपनी है वो है Swiggy। हम सभी को पता है कि Swiggy का जो है अभी आईपीओ आने में ही है, कुछ दो तीन महीनों के अंदर या फोर टू फाइव मंथ्स के अंदर मैक्सिमम केसेस में Swiggy का जो आईपीओ है वो आ जाएगा। और बहुत सारे लोग इनफैक्ट रामदेव अग्रवाल भी Swiggy के जो शेयर्स है वो बाय कर रहे हैं अनलिस्टेड मार्केट से। अब अनलिस्टेड मार्केट जो है हमारे कंट्री के अंदर बहुत ज़्यादा है, जहाँ से आप अनलिस्टेड कंपनीज के जो स्टॉक्स है वो बाय कर सकते हो। अब अनलिस्टेड कंपनी होती क्या है कि जो कंपनी आपके स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड नहीं है, आप जाके उनके स्टॉक्स परचेस कर सकते हो। जैसे कि Zomato, Zomato जो है स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड है, तो आप सीधा जाके Zomato का स्टॉक जो है आपके ब्रोकर के थ्रू बाय कर सकते हो। बट अगर अनलिस्टेड कुछ कंपनीज होती है तो आप जाके चेक कर सकते हो कि कई सारी साइट्स है जहाँ से आप अनलिस्टेड स्टॉक को बाय कर सकते हो, तो वहाँ पे आप जाके इन जो स्टॉक्स है इनका प्राइस जो है वो चेक कर सकते हो। और अब ये अनलिस्टेड स्टॉक कई सारे कंपनी के हो सकते हैं, जैसे कि आपका Swiggy का हो सकता है या फिर आपका boAt, in fact H D F C life, H D F C भी लिस्टेड है मेरे हिसाब से, एच डी एफ सी का भी एक जो स्टॉक है वो लिस्टेड है। और अभी इतना ज़्यादा प्रीमियम आ चुका है कि Swiggy का जो स्टॉक है, जो जिसका प्राइस कुछ फोर ट्वेंटी फाइव के आसपास था जून के अंदर, उसका प्राइस जो है अभी फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टीन के आसपास जा चुका है। मतलब एक साल के अंदर Swiggy के जो अनलिस्टेड स्टॉक्स है उन्होंने रिटर्न दिया है हंड्रेड एंड फिफ्टीन का। अब ये अनलिस्टेड स्टॉक जो है आप कोई नॉर्मल ब्रोकर के थ्रू बाय नहीं कर सकते हो, आपको दूसरे जो ब्रोकर्स होते हैं उनके थ्रू बाय करना पड़ेगा जो कि नॉर्मल नहीं होते। और अब अनलिस्टेड स्टॉक्स का होता क्या है कि जब भी आप इन स्टॉक्स को बाय करोगे तो ये आपके C D S L account के अंदर जो भी आपका डीमैट अकाउंट, आपका डीमैट अकाउंट नहीं बोल सकते, आपकी जो डिपॉजिटरी है सी डी एस एल या एन एस डी एल में आपका जहाँ भी अकाउंट होगा या उस ब्रोकर का जहाँ भी अकाउंट होगा, तो ये आपके या तो C D S L depository या फिर N S D L depository के अंदर आके स्टोर हो जाएंगे। और जिस दिन लिस्ट हो जाएंगे ये स्टॉक्स तो आपको इन स्टॉक्स के ऊपर रिटर्न अच्छा खासा देखने मिल सकता है। अब कई सारे लोगों की प्रेडिक्शन है Swiggy जो है वो आईपीओ के पहले, मतलब आईपीओ के बाद जो है Swiggy जो है अपना जो आईपीओ प्राइस पे आएगा उस पर आराम से डबल हो जाएगा। तो Swiggy के स्टॉक का जो प्राइस है अभी फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ है। तो लोगों का ये प्रेडिक्शन है कि कुछ टाइम बाद जिस प्राइस पे Swiggy जो है अपना इशू प्राइस रखेगा वो प्राइस आराम से डबल हो जाएगा। लोग जो है जीएमपी के थ्रू ही पैसे कमा लेंगे, लिस्टिंग गेन्स के थ्रू ही पैसे कमा लेंगे। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो चल रही है। और ऑब्वियसली Swiggy जो है इनका जो अभी करंट वैल्यूएशन पे जिनके इनके जिस पे इनके जो स्टॉक्स जो है वो ट्रेड हो रहे हैं, उस प्राइस पे आके तो बाय नहीं कर, आपका आईपीओ नहीं लेकर आएगा ना। क्योंकि क्या दिक्कत है पता है, आपके जो कोई भी कंपनी रहने दो, आपकी Zomato रहने दो, Swiggy रहने दो, H D F C life रहने दो, या फिर आपकी बोट वगैरह कि कोई भी लिस्टेड अनलिस्टेड कंपनी रहने दो, अभी रिसेंटली बजाज हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ आया, पीएनजी गाडगिल ज्वेलर्स का आईपीओ आया, तो ये जितने भी आईपीओ आते हैं इन कंपनीज का मेन एम यही रहता है इन्वेस्टमेंट बैंकर्स और कंपनी का कि इन कंपनीज को मैक्सिमम वैल्यूएशन प्रोवाइड किया जाए, जिसकी वजह से ये जो इन्वेस्टमेंट बैंकर्स है वो प्रॉफिट कमा सके और जो कंपनी के प्रमोटर्स है वो भी अच्छा खासा प्रॉफिट ले सके। यही रीज़न की वजह से कंपनी जो है वो पब्लिक जाती है और बहुत सारे अलग अलग रीजंस की वजह से और बहुत सारे मतलब बेसिकली अलग अलग रीजंस भी होते हैं ना जिसकी वजह से कंपनी पब्लिक होती है। लाइक किसी को इक्विटी चाहिए होती है, किसी को फंड चाहिए होते हैं, तो इसलिए वो इक्विटी रेज कर लेते हैं। तो ये भी कुछ रीज़न होते हैं, लेकिन मैक्सिमम आजकल के जो टेक टेक आईपीओ है वो यही रीज़न की वजह से आईपीओ अपना लेकर आ रहे कंपनीज के अंदर और अपनी जो कंपनीज है वो लिस्ट कर रहे। तो अब Swiggy का भी आईपीओ आने में ही है, तो Swiggy का स्टॉक जो है अच्छा खासा रिटर्न देना स्टार्ट कर चुका है। बहुत बड़ा फंड मैनेजर रामदेव अग्रवाल जो कि मोतीलाल ओसवाल के वन ऑफ the को फाउंडर है, तो उन्होंने भी Swiggy के अंदर जो स्टॉक्स है उसके अंदर एंटर किया है। कुछ अब कितना परसेंटेज बाई किया है उन्होंने वो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, तो उन्होंने भी बाई किया है। बट Zomato और Swiggy को अगर हम कंपेयर करें और अगर हम देखें कि क्या आपको जो ये Swiggy के अनलिस्टेड स्टॉक्स है वो बाय करने चाहिए क्या, सबसे बड़ी बात अनलिस्टेड स्टॉक्स बाय करने में एक बहुत बड़ा रिस्क होता है। आपको इन ब्रोकर्स पे जिन पे आप ट्रस्ट भी नहीं करते हो उनके थ्रू जाके आपको ये अनलिस्टेड स्टॉक्स जो है वो बाय करने पड़ते हैं। अनलिस्टेड स्टॉक्स की कोई वैल्यूएशन नहीं होती है। अब जैसे कि Zomato है तो हम Zomato की वैल्यूएशन कर सकते हैं, हम इसका फॉरवर्ड पी अर्निंग्स, आगे के जो अर्निंग्स है, रेवेन्यूज़ वगैरह है वो प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मैनेजमेंट जो है आगे गाइडेंस देता है। आपके अनलिस्टेड स्टॉक्स जो है उसके अंदर ये जो चीज़ है वो पॉसिबल नहीं है। और Zomato जो कि एक पब्लिक कंपनी है उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन निकालना बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन Swiggy जो कि अभी फ़िलहाल अनलिस्टेड स्टॉक है इनके बारे में इन्फॉर्मेशन निकालना आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है, क्योंकि अनलिस्टेड स्टॉक्स की जो है बहुत कम इन्फॉर्मेशन जो होती है वो पब्लिक के पास होती है। जैसे कि आप देख सकते हो, अब नॉर्मली अगर Swiggy का कंसोलिडेटेड रेवेन्यू स्टेटमेंट वगैरह सर्च करोगे तो Swiggy के आपको कुछ इनकम स्टेटमेंट वगैरह मिल जाएंगे, लेकिन आपको इससे ज़्यादा ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। अब ये सब बातें कर बिना किए हम सीधा आ जाते हैं एक बार। अब ये कुछ अनलिस्टेड स्टॉक्स है जो कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे अगर आप सर्च करोगे तो आपको Swiggy का भी स्टॉक मिल जाएगा। तो कई सारी जो कंपनीज होती है अलग अलग प्लेटफॉर्म पे उनके जो अनलिस्टेड स्टॉक्स है वो लिस्ट हो चुके होते हैं, जैसे कि एनएसई का भी स्टॉक है तो उसी तरीके से Swiggy का भी अनलिस्टेड स्टॉक मार्केट के अंदर स्टॉक जो है वो ट्रेड कर रहा है। लेकिन हर अनलिस्टेड स्टॉक मार्केट के एक्सचेंज पे जो स्टॉक ट्रेड करता है वो ऐसा नहीं है कि इसका आईपीओ लेकर ही आएगी कंपनी, क्योंकि कई सारी कंपनीज है जो कि कई टाइम से अनलिस्टेड स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड कर रही है, लेकिन इनके आईपीओ अब तक नहीं आए, लोग उनमें इन्वेस्ट कर कर अभी तक बैठे हुए ही है। Zomato और Swiggy की बात कर लेते हैं तो Zomato और Swiggy दोनों आपकी कंट्री की सबसे बड़ी फूड डिलीवरी कंपनीज है। अगर आप देखोगे तो Zomato जो है वो बड़े फास्ट पेस पे अपना जो रेवेन्यूज़ है उसका बेस इंक्रीज करते जा रहा है, और Swiggy जो है Zomato के हिसाब से मुझे इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं लगता, क्योंकि मैं बेसिकली अब ये अनलिस्टेड और लिस्टेड को कंपेयर करना है तो हमारे पास कोई गाइडेंस नहीं है, तो हमें इन दोनों कंपनीज को बस इनके नंबर्स और बिजनेस मॉडल पे कंपेयर करना पड़ेगा। Zomato की अगर आप बात करो तो Zomato जो है अपना जो बिजनेस है वो अच्छा खासा एक्सपांड कर चुका है। अब बेसिकली इनका food delivery वाला बिजनेस भी है, क्विक कॉमर्स वाला बिजनेस बिजनेस भी है, अभी ये गोइंग आउट वाला बिजनेस भी कर रहे हैं, और इसके साथ साथ इन्होंने अभी रिसेंटली पेटीएम का मूवी टिकटिंग वाला बिजनेस भी अक्वायर किया है। तो ये कुछ बिजनेसेस है जो कि Zomato के हैं, और बहुत सारे अगर आप Zomato पे जाके चेक करोगे तो बहुत सारे कॉन्सर्ट्स हो गए या बहुत सारे जो गोइंग आउट एक्टिविटीज़ हो गई जो कि लाइव एक्टिविटीज़ है उनके ऊपर भी आपको Zomato के ऐप पर भी आपको इनके टिकट्स मिलने चालू हो जाएंगे। तो Zomato को बेसिकली एक have fun उनका ऐप बनाना है, इसके जो फाउंडर है उनको दीपिंदर गोयल को एक Zomato को एक ऐसा ऐप बनाना है जो कि पूरा have fun app रहे, जहाँ पे आप फूड ऑर्डर कर सको, गोइंग आउट एक्टिविटीज़ भी कर सको, रेस्टोरेंट भी बुक कर सको, और आप वहाँ जो है आपकी जो ग्रॉसरीज वगैरह वो भी डिलीवर हो जाएगी क्विक कॉमर्स के थ्रू। अब Zomato का जो क्विक कॉमर्स ब्रांड है वो है ब्लिंकिट, और Swiggy का जो क्विक कॉमर्स ब्रांड है वो है आपका इंस्टामार्ट। अगर हम बात करें Zomato और Swiggy की, तो Zomato जो है अपने रेवेन्यूज़ बड़े फास्ट पेस पे इंक्रीज़ कर रहा है। अगर आप देखोगे तो Zomato के रेवेन्यूज़ के अंदर हमें कंसिस्टेंसी भी देखने मिलेगी। Zomato जो है अपने रेवेन्यूज़ अभी ईयर ऑन ईयर अगर आप देखोगे तो sixty one, sixty two percent से इंक्रीज़ कर चुका है। इसके पहले 61 था, उसके पहले 54, उसके पहले भी 54। तो Zomato जो है बड़े फास्ट पेस पे अपने रेवेन्यूज़ इंक्रीज़ कर रहा है। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात जो कि मैं बताने जा रहा हूँ कि Zomato जो है प्रॉफिटेबल भी है, Swiggy जो है वो प्रॉफिटेबल नहीं है। अब बहुत लोग आएंगे बोलेंगे कि भाई Zomato भी जब लिस्ट हुआ था तो वो प्रॉफिटेबल नहीं था, लेकिन Swiggy जो है वो भी प्रॉफिटेबल नहीं होगा। बट आप दो कंपनीज का कंपैरिजन कर रहे हो, ये याद रखो, हम Zomato को भी कंपेयर कर रहे हैं, Swiggy को भी कंपेयर कर रहे हैं। हम ये नहीं देखेंगे कि भाई ये हो सकता है वो हो सकता है। दो कंपनीज का कंपैरिजन कर रहे हो, दोनों में से बेटर बेट कौन सी है वो सिर्फ नंबर्स ही बताते हैं। Zomato प्रॉफिटेबल है, आपका Swiggy जो है वो प्रॉफिटेबल नहीं है। Zomato के अंदर आपका जो ब्लिंकिट वाला सेगमेंट है, मतलब क्विक कॉमर्स वाला सेगमेंट है, जिसमें लोग टेन मिनट्स के अंदर, फिफ्टीन मिनट्स के अंदर डिलीवरी कर रहे हैं। ब्लिंकिट वाला जो है इनका कुछ टॉप एट सिटीज़ के अंदर ही चल रहा है। इंस्टामार्ट का भी वही सेम सीन है कि टॉप एट सिटीज़ के अंदर ही इनका जो Swiggy वालों का जो है वो क्विक कॉमर्स सर्विसेज चल रही है। लेकिन ब्लिंकिट के जो स्टोर्स है, Zomato के मैनेजमेंट का कुछ प्लान है, उन्होंने रिसेंटली उनके कॉन कॉल के अंदर बताया था कि ब्लिंकिट के स्टोर्स ये कुछ डबल करने वाले हैं और इसके साथ साथ ब्लिंकिट भी कुछ टाइम बाद एबिटा ब्रेक इवन हो जाएगा। इनका जो food delivery वाला बिजनेस है Zomato का ऑलरेडी प्रॉफिटेबल हो चुका है और बड़े फास्ट पेस पे अपने जो रेवेन्यूज़ है वो भी इंक्रीज़ करते जा रहे हैं। और बहुत सारे इन्वेस्टमेंट फर्म्स हैं जिन्होंने बताया है कि ब्लिंकिट की जो वैल्यूएशन है वो कुछ टाइम बाद Zomato से भी बहुत ज़्यादा होगी। अब ब्लिंकिट की वजह से बहुत सारे आपके क्विक कॉमर्स प्लेयर्स हैं, जैसे कि आपका अमेजॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इन्हें भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने मिल रहा है, क्योंकि ब्लिंकिट जो है इनका भी मार्केट ले रहा है, ये आईफोन डिलीवर कर रहा है, पी एस फाइव डिलीवर कर रहा है, तो बाकी जो चीज़ें हैं ब्लिंकिट वो डिलीवर करना भी स्टार्ट कर देता है। और ये लोगों के लिए बहुत बड़ी लग्जरी है कि वो कुछ भी प्रोडक्ट ऑर्डर करे और वो टेन फिफ्टीन मिनट्स के अंदर आ जाए। अगर आप मार्केट प्रेजेंस देखोगे Zomato और आपके Swiggy के बारे में, तो मैक्सिमम लोग जो है वो Zomato प्रेफर करेंगे, क्योंकि Zomato का शायद you, you I better है, या फिर Zomato जो है सारे सर्विसेज एक ही आपके अंदर प्रोवाइड करता है। बहुत से कम लोग, मतलब बहुत Swiggy भी यूज़ करते हैं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि Swiggy का जो food delivery ऐप है वो यूज़ नहीं होता है, बट अगर आप Zomato और Swiggy का जो इमेज है उनके हिसाब से कंपेयर करोगे तो Zomato जो है वो थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट होकर आता है। ऐसा भी हो सकता है कि Zomato जो है वो पब्लिक है इसलिए Zomato जो है वो ज़्यादा हाईलाइट होकर आता है, क्योंकि Zomato को लिस्ट होकर कुछ तीन, दो से तीन, तीन साल हो चुके हैं, तो इसलिए ये भी हो सकता है कि Zomato ये रीज़न की वजह से ज़्यादा हाईलाइट होकर आता होगा।
बट जितना मैंने सर्च किया है Zomato की सर्विस से ज़्यादा, मतलब Zomato की जो सर्विस है वो लोग ज़्यादा बेटर बोलते हैं एज़ कंपेयर टू Swiggy. तो ये भी एक पॉइंट है जो कि आपको नोटिस करनी चाहिए, ये भी एक जो चीज़ है जो कि आपको ध्यान से सोचनी चाहिए इसके बारे में भी। फिर Swiggy के जो रेवेन्यूज़ अगर हम कंपेयर करें तो जहाँ Zomato के रेवेन्यूज 62% से इंक्रीज हो रहे हैं, वहाँ Swiggy के जो रेवेन्यूज़ है सिर्फ 36% से इंक्रीज हुए ईयर ऑन ईयर अगर आप देखोगे तो। Swiggy जो है अभी भी लॉसेस के अंदर है। आप अभी रिसेंटली देख सकते हो कि Swiggy भी अभी भी लॉसेस जो है इनके 44% से कम हो चुके हैं, लेकिन अभी भी कंपनी जो है लॉस के अंदर चल रही है। इनका जो इंस्टामार्ट वाला जो है सेगमेंट इनका, जो कि क्विक कॉमर्स वाला सेगमेंट है Swiggy का, वो भी करंटली लॉस के अंदर चल रहा है। और अगर आप देखोगे तो ब्लिंकिट जो है क्विक कॉमर्स मार्केट का मैक्सिमम मार्केट शेयर लेता है। अगर आप जाके चेक करोगे इंटरनेट पे कि ब्लिंकिट और इंस्टामार्ट में कौन सा ज़्यादा बेटर है, तो ऑब्वियसली आपका जो इंस्टामार्ट है उससे कई ज़्यादा मार्केट शेयर जो है ब्लिंकिट कवर करता है। तो ये Zomato के लिए एक और पॉजिटिव बात हो जाती है। फिर उसके बाद आप देखोगे तो इंस्टामार्ट का जो रेवेन्यू है वो डबल हो चुका है और इनकी जो एवरेज ऑर्डर वैल्यू है वो भी इंक्रीज़ हो चुकी है। लेकिन उस हिसाब से भी Zomato की जो एवरेज ऑर्डर वैल्यू है वो ब्लिंकिट से आपके कई ज़्यादा है, कई ज़्यादा। तो ये कुछ चीज़ें होती है जो कि आपको नोटिस करनी चाहिए। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो मतलब बेसिकली अगर मेरे को Zomato और Swiggy का सीधा कंपैरिजन करना हो तो मैं तो अब ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, सीधा जाके पहले जाके इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना, मतलब इन्वेस्टमेंट मत स्टार्ट कर देना छोटे बच्चों जैसे। ये जो है एक इन्वेस्टमेंट एनालिसिस वीडियो है जहाँ पे आपको दो कंपनीज का एनालिसिस दिया जाएगा। हम कंपेयर कर रहे हैं एजुकेशनल पर्पस के हिसाब से ये वीडियो बना बनाया गया है। तो छोटे बच्चों जैसे जाके सीधा स्टॉक्स परचेस करने मत लग जाना कि इसने बोला इन्वेस्ट करने तो मैं इन्वेस्ट कर दिया और फिर मेरा प्रॉफिट हो गया लॉस हो गया, तो ये सब चीज़ें नहीं चाहिए। तो नंबर्स के हिसाब से देखें तो Zomato जो है वो मुझे ज़्यादा बेटर बेट लगती है, क्योंकि Zomato के जो नंबर्स है वो Swiggy के नंबर्स से बहुत ज़्यादा बेटर है। अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है कि ये कब प्रॉफिटेबल होगा, कब ये होगा वो होगा, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। मेरे को अब Zomato जो है लिस्टेड है, Swiggy जो है अनलिस्टेड है। हमारे पास Swiggy की जो है ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है नहीं, तो हमें सिर्फ नंबर्स पे ही कंपैरिजन करना पड़ेगा। और नंबर्स के हिसाब से Zomato जो है मुझे बहुत ज़्यादा बेटर बेट लगती है अगर लॉन्ग टर्म बेट लेनी होगी। बट हाँ, एक और चीज़ है कि Swiggy को मतलब आप बेसिकली देखोगे तो आपको Swiggy के IPO में लिस्टिंग गेन्स मिल सकते हैं, लेकिन आप सभी को पता है कि IPO जो है एक लॉटरी गेम होता है जहाँ पे कंपनी जो है अपना हाईएस्ट वैल्यूएशन कोट करेगी। अगर आप Zomato भी देखोगे तो आपको, आपने अगर IPO पे नहीं बाई किया होगा Zomato को तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर होगा। और मैं तो बोलूँगा भी नहीं कि आप Swiggy को जाके सीधा जाके IPO पे बाय कर लो, क्योंकि Swiggy अभी तक लॉसेस के अंदर है, मैनेजमेंट का क्या एग्जीक्यूशन है, क्या प्लान है वो तो हमें पता नहीं है। तो Swiggy को भी हमें ट्रैक करते रहना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि कौन ज़्यादा बेटर टर्नआउट हो रही है कंपनी। जिस दिन Swiggy Zomato से बेटर टर्नआउट हो जाएगी तो उस टाइम पे हम सोच सकते हैं कि Swiggy में हम हमारा कैपिटल जो है लिस्ट होने के बाद जब वो Zomato से बेटर हो जाएगी तब थोड़ा बहुत एलोकेशन देख सकते हैं। बट अभी के हिसाब से, करंट सिनेरियो के हिसाब से और फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स कंसिडर करते हुए Zomato मुझे एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बेट लग रही है Swiggy के साथ कंपेयर करोगे अगर आप तो। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। कंटेंट अच्छा लगा तो लाइक कर देना, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कर देना। और that's it, thank you for watching. इतना ही डिस्कशन था Zomato और Swiggy के बारे में। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।